चलिए अब हम बात करते हैं यहाँ पे Check Box और Radio Button की। हम पढ़ रहे हैं VB.NET, ठीक है। VB.NET के अंतर्गत हम जो है windows प्रोग्रामिंग पढ़ रहे हैं, यानी कि जो GUI programming है जिसके अंतर्गत windows फॉर्म के अंतर्गत सारे कंट्रोल्स हम ला ला के उसको यहाँ पे डिस्कस कर रहे हैं। तो अभी हम देखने वाले हैं, देखिए इसके पहले हमने जो टेक्स्ट बॉक्स, लेबल और बटन के बारे में देख लिए और windows फॉर्म, चार चीज़ें हो गई है। अब हम देखने वाले हैं Check Box और Radio Button होते क्या हैं, पहले एक एग्जाम्पल समझते हैं। देखिए यहाँ पे आपको जो है क्वालिफिकेशन दी है एक तरफ। क्वालिफिकेशन कैसे, टेंथ है, ट्वेल्थ है, बीसीए यानी कि ग्रेजुएशन है, या फिर एक जो है डिप्लोमा भी हो सकता है। तो यहाँ आप देखिए, यहाँ पे व्यक्ति टेंथ करा है, टेंथ करा है तो टेंथ आप टिक कर सकते हैं। अगर ट्वेल्थ करा है तो टेंथ और ट्वेल्थ दोनों टिक कर सकते हैं। अगर वो ग्रेजुएशन होगा तीनों टिक कर सकते हैं। देखिए मल्टीपल ऑप्शन है, मल्टीपल ऑप्शन है और मल्टीपल को यहाँ पे सेलेक्ट भी किया जा सकता है। मतलब क्या है, एक से अधिक ऑप्शन यहाँ पे रखे जा सकते हैं और उनको टिक भी किया जा सकता है। तो इस प्रकार की कंडीशन जहाँ होती है उसे बोला जाता है Check Box, ठीक है, समझ गए आप। दूसरी चीज़ होती है, एक तरफ होता है रिजल्ट। रिजल्ट आप देख सकते हैं, रिजल्ट में क्या क्या चीज़ें हो सकती है, व्यक्ति पास हो सकता है, फेल हो सकता है, या फिर उसको एटीकेटी या फिर उसको सप्लीमेंट्री आ सकती है। तो एक समय में एक ही हो सकता है, मतलब या तो वो पास होगा तो वो फेल और एटीकेटी नहीं आएगी, अगर वो पास नहीं हुआ तो फेल होगा या तो एटीकेटी होगी। तो फेल हुआ तो एटीकेटी तो आएगी नहीं। इसके अलावा वो एटीकेटी आई है तो वो फेल नहीं माना जाएगा, ना तो वो पास माना जाएगा। तो यहाँ पे तीनों में से किसी एक कंडीशन को ही हम यहाँ सेलेक्ट कर पा रहे हैं। मतलब क्या है, मल्टीपल ऑप्शन है, मल्टीपल ऑप्शन में से सिंगल सिलेक्शन है, और यहाँ मल्टीपल ऑप्शन है परंतु मल्टीपल ऑप्शन में से मल्टीपल ऑप्शन यहाँ सेलेक्ट करने की फैसिलिटी दी गई है। तो जब इस प्रकार की स्थिति आती है तो इसको बोला जाता है Check Box, और इस प्रकार की स्थिति आई थी तो इसको बोला जाता है Radio Button. Radio Button मतलब होता है, इसको बोला जाता है ऑप्शन बटन, ठीक है। और यहाँ ये जो है Check Box, दोनों के बारे में हम यहाँ पे डिस्कस करने वाले हैं। चलिए देख लेते हैं। सबसे पहले बात करते हैं Check Box की। तो Check Box कंट्रोल जो है यूजर के द्वारा किसी ऑप्शन को सेलेक्ट कर सकता है ये, मतलब Check Box कंट्रोल यूजर को ऑप्शन सेलेक्ट करने की फैसिलिटी प्रोवाइड करता है, जैसे कि हमने अभी बात की। और इसमें यूजर जो है मल्टीपल सिलेक्शन भी कर सकता है, ठीक है। इसके अलावा Check Box कंट्रोल में टेक्स्ट डिस्प्ले होता है, जैसे कि हमने अभी देखे थे, टेंथ डिस्प्ले हो रहा था, ट्वेल्थ डिस्प्ले हो रहा था, या फिर जो है ग्रेजुएशन डिस्प्ले हो रहा था यहाँ पे, ठीक है। इसके अलावा टेक्स्ट से पहले एक रेक्टेंगुलर, रेक्टेंगुलर मतलब एक जो है इस प्रकार का बॉक्स आता है, जिसको हम ऐसे टिक करेंगे तो वो ऐसे राइट का निशान उसके अंतर्गत आ जाएगा, ठीक है। सेलेक्ट करने पर एक सिंबल आ जाएगा। तो यही हम देखें, और इसको अगर दोबारा क्लिक करें तो ये जो है सिंपल जो है Check Box या चौकोर बॉक्स यहाँ पे बन जाएगा। देखिए हम जो है इसको कैसे ड्रॉ करेंगे, कंट्रोल मतलब जो टूल बॉक्स है, टूल बॉक्स में कंट्रोल दी है, कॉमन कंट्रोल्स, उसको उसको माउस की सहायता से यहाँ उठाकर ला लेंगे। और इसकी एक प्रॉपर्टी होती है जिसका नाम होता है टेक्स्ट प्रॉपर्टी, उसमें जाकर हम इसके टेक्स्ट को जो है टेंथ ट्वेल्थ जो भी कर देंगे। और इसकी एक इंपॉर्टेंट प्रॉपर्टी होती है जिसको बोला जाता है चेक्ड, ठीक है, जिसके बारे में हम अभी पढ़ने वाले हैं। चेक्ड प्रॉपर्टी होती है जिसको चेक या अनचेक यहाँ पे किया जा सकता है, यानी ट्रू और फॉल्स उसको किया जा सकता है, ठीक है, चेक्ड किया जा सकता है।
इसके अलावा नेक्स्ट हम अगर बात करें इसी में देखिए इसकी कॉमन प्रॉपर्टीज़ के अंतर्गत हम देखें चेक्ड होती है, तो ये जो है यू इसका यूज़ जो है Check Box को आ, क्या किया जाता है, चेक या अनचेक करने के लिए किया जाता है। उसकी वैल्यू को यहाँ पे गेट करने के लिए किया जाता है, मतलब चेक कर देंगे तो वैल्यू जो है गेट हो सकती है और इसको ट्रू होने पर Check Box चेक्ड हो जाता है और फॉल्स होने पर अनचेक्ड हो जाता है। मेथड की अगर बात करें कॉमन मेथड्स इसके अंतर्गत अप्लाई होती है जितने भी यहाँ पे कंट्रोल्स होते हैं। इसके अलावा इवेंट्स की अगर बात करें कॉमन इवेंट्स इसमें अप्लाई होते हैं जो कि हमने माउस और कीबोर्ड के इवेंट पढ़े थे, ठीक है, तो ये हम देख सकते हैं। इसके अलावा यहाँ जो है नेक्स्ट हम देख सकते हैं Radio Button. Radio Button होती क्या है, Radio Button का यूज़ यहाँ पे अगर देखें तो ये जो है Check Box के जैसे ही होते हैं, परंतु यहाँ मल्टीपल ऑप्शन होते हैं, मल्टीपल ऑप्शन में से सिंगल सिलेक्शन प्रोवाइड करता है। तो यहाँ हम देखिए देखिए जो Radio Button और Check Box में थोड़ा सा डिफरेंस है कि वहाँ पे Check Box इस प्रकार चौकोर बटन बनती है और Radio Button में गोल बटन बनती है। यहाँ चेक होने पर इस प्रकार का निशान आता है और यहाँ जो है सेलेक्ट होने पर इस प्रकार का गोल निशान अंदर आ जाता है, मतलब एक बुलेट्स का निशान आ जाता है। और Check Box में मल्टीपल सिलेक्शन सपोर्ट करता है और यहाँ पे सिंगल सिलेक्शन सपोर्ट करता है। तो दोनों में सिर्फ जो है एक दो डिफरेंस है यहाँ पे और बाकी काम जो है सेम ही करते हैं, ठीक। इसको कंटेनर, Radio Button को कंटेनर में यूज़ कर सकते हैं, यानी कि Group Box या फिर पैनल में यूज़ कर सकते हैं, और Check Box को भी हम इसी प्रकार यूज़ कर सकते हैं। तो आप देखिए Radio Button को कैसे लाएंगे, टूल बॉक्स हम देखेंगे, टूल बॉक्स में से Radio Button वाला जो ऑप्शन है वो दिख रहा है, इसको लाकर ड्रॉप कर देंगे यहाँ पे फॉर्म पे और इसके नाम हम जो है चेंज कर देंगे टेक्स्ट प्रॉपर्टी से। इसके अलावा हम जो है यहाँ पे इसकी भी एक चेक्ड प्रॉपर्टी होती है जिसके माध्यम से हम इसको चेक या अनचेक कर सकते हैं। चलिए इसका प्रैक्टिकल हम करके देख लेते हैं। हम स्टार्ट करते हैं visual studio को। स्टार्ट में जाएंगे, माइक्रोसॉफ्ट visual studio 2019 या 2012 कोई भी हम ओपन कर सकते हैं। और इसको ओपन करने के बाद हम जो है स्टार्ट पेज हमारे सामने आ गया। हम न्यू प्रोजेक्ट यहाँ पे बना लेंगे। न्यू प्रोजेक्ट हम जैसे बनाएंगे यहाँ पे, तो उसके बाद हम जो है यहाँ पे देखिए विजुअल बेसिक को सेलेक्ट करेंगे, टेम्पलेट्स में से windows और windows फॉर्म एप्लीकेशन को सेलेक्ट करेंगे। नीचे हम नाम दे देंगे Check Box, Radio Button कुछ भी, और ओके बटन पर क्लिक कर देंगे। जैसे हम इस प्रकार क्लिक करेंगे तो हमारे सामने नया प्रोजेक्ट बनकर तैयार हो जाएगा। हम दो चीज़ों का प्रयोग कर रहे हैं, कौन कौन सी, एक तो Check Box का प्रयोग कर रहे हैं, यहाँ टूल बॉक्स में देखिए आप Check Box दिख रहा है, और दूसरा जो है Radio Button का प्रयोग कर रहा है जो नीचे दिख रहा है आर वाली सीरीज में। तो इसको यूज़ करने से पहले हम जो है एक Group Box ले लेते हैं, और Group Box कहाँ मिलेगा, नीचे आप देखिए कैटेगरी में कंटेनर में, कंटेनर में देखिए Group Box मिला है, तो Group Box हम एक ड्रॉ कर लेते हैं यहाँ पे, एक Group Box और एक और Group Box ड्रॉ कर लेते हैं यहाँ पे दूसरा वाला ये, ठीक है। तो ये दोनों Group Box हमने ले लिए, इनको छोटा कर लेते हैं थोड़ा, इनके फॉन्ट साइज़ को हम जो है बढ़ा लेते हैं, दोनों Group Box के फॉन्ट साइज़ को क्या कर लेते हैं, बड़ा कर लेते हैं। और इस बड़ा करने के लिए हमको पता कहाँ जाना है, फॉन्ट प्रॉपर्टी में जाना है, और यहाँ जाकर हम इसके जो फॉन्ट है उसको ट्वेल्व कर देते हैं, ठीक है। ये देखिए बड़ा हो गया। यहाँ पे जो Group Box की हेडिंग है उसमें पहले जो Group Box है उसकी हेडिंग को हम कर देते हैं, टेक्स्ट प्रॉपर्टी में जाएंगे Group Box की, और यहाँ कर देते हैं क्वालिफिकेशन, ठीक है, क्वालिफिकेशन कर देते हैं। और इस प्रॉपर्टी मतलब इस Group Box की जो प्रॉपर्टी उसका नाम करके हम कर देते हैं रिजल्ट, ठीक है।
तो यहाँ देखिए हम जो है आ, पहले करते हैं Radio Button का प्रयोग। Radio Button भी मल्टीपल ऑप्शन ओपीओ मतलब स्टोर करने के लिए काम आती है और सिंगल सिलेक्शन यहाँ पे हमको देखने को मिलता है। तो Radio Button हम जैसे ही सेलेक्ट करते हैं तो यहाँ पे हम देखिए एक एक Radio Button ला सकते हैं, थोड़ा सा इसको हम विड्थ बढ़ा देते हैं Radio Button, और उसके बाद हम जो है इसको एक और Radio Button लाते हैं, ठीक है, यहाँ पे लाकर छोड़ देते हैं और एक और लाते हैं, तीन हमको लाना है, तीनों में हमको काम कराना है, ठीक है। इसको थोड़ा सा हाइट बढ़ा देते हैं और यहाँ एक बटन लाते हैं, ठीक, ये बटन लाए। अब आप ध्यान से देखिए यहाँ पे हम Radio Button का नाम बदल देंगे, Radio Button वन टू थ्री यहाँ पे लिखा है तो हम इसका नाम बदल कर क्या कर देंगे, नाम याद रखना Radio Button नाम है उसका, ठीक है। इसका नाम बदल कर हम कर देते हैं क्या, जैसे एक का नाम कर देते हैं हम पास, ठीक है, और एक का नाम कर देते हैं फेल, और दो तीसरा है उसका नाम कर देते हैं A T K T. A T K T मतलब हम यहाँ पे उसका जो है सप्लीमेंट्री टाइप का यहाँ दे सकते हैं। बटन में हम कर देते हैं यहाँ पे कि वो रिजल्ट को चेक करा है, चेक बटन नाम दे दिए। चलिए अब इस पर डबल क्लिक करते हैं तो आपको पता है यहाँ देखिए इसकी चेक्ड प्रॉपर्टी है, चेक्ड प्रॉपर्टी सी वाली सीरीज में आएगी, देखिए चेक्ड फॉल्स है अभी, तो हम उसको रन टाइम पे चेक अनचेक करेंगे। तो चेक जो बटन लिए हैं कमांड बटन, इस पर हम डबल क्लिक करेंगे और कोडिंग करेंगे इन Radio Button की। डबल क्लिक करिए, डबल क्लिक करने के बाद हमारे सामने कोडिंग जो है खुल गई, कोड विंडो। हम सबसे पहले जो Radio Button, चलिए इफ कंडीशन लगाते, इफ आपने पढ़ा है, if radio button radio button one dot checked, तो यहाँ पे देखिए radio button dot radio button one dot checked है तो रिजल्ट क्या आना चाहिए, मतलब एक मैसेज बॉक्स डिस्प्ले होना चाहिए, मैसेज बॉक्स, या फिर हम देखिए यहाँ पे डिस्प्ले कराने के लिए देखिए यहाँ पे एक लेबल ले लेते हैं, लेबल का प्रयोग आउटपुट के लिए भी किया जाता है, यहाँ के नीचे लेबल ले लेते हैं, ठीक है। चलिए इसी के अंतर्गत ले लेते हैं यहाँ पे नीचे, इसी के अंतर्गत नीचे लेबल ले लेते हैं और रिजल्ट इज़ पास करके इस प्रकार दिखाना चाहिए ये वाला लेबल, ठीक है। तो इसका जो टेक्स्ट है, टेक्स्ट हम क्या कर देते हैं, टेक्स्ट को खाली कर देते हैं और नाम क्या है इसका, लेबल है, तो इसको हम जो है इसको गायब कर देते हैं और लेबल वन आपको याद रखना है। तो आंसर में क्या प्रिंट होना चाहिए यहाँ पे एंड if में label, label one, label one dot text, इसमें क्या आना चाहिए, डबल कोट के अंदर आप एक स्ट्रिंग लिख दीजिए, रिजल्ट इज पास, ठीक है, इस प्रकार आप लिख सकते हैं। अब रन करके देखिए, रन करके देखेंगे तो हम देखिए पास अभी सेलेक्ट है, तो यहाँ चेक करेंगे, देखिए रिजल्ट इज पास नीचे लिखा है। अगर हम फेल सेलेक्ट कर लेते हैं तो देखिए यहाँ पे कोई रिजल्ट नहीं आ रहा क्योंकि इसकी कोडिंग अभी नहीं की गई है, ए टी के टी की कोडिंग भी नहीं की गई है। तो जो लेबल है वो आउटपुट के रूप में भी प्रयोग होता है मैसेज शो कराने के लिए। तो रिजल्ट में हमने अभी कोडिंग कर दी है तो रिजल्ट का ऑप्शन आ गया है। अब इसके अलावा देखिए कोई एक ऑप्शन होना चाहिए तो यहाँ पे हम एल्स if लगा सकते हैं, ठीक है, एल्स if लगा सकते हैं ना। तो दूसरी जो Radio Button है उसको हम कर देते हैं चेक्ड, मतलब या तो पहली चेक है या तो दूसरी, दूसरी चेक है तो फिर से लेवल वन में क्या हो जाना चाहिए, लेवल वन में यहाँ पे जो है टेक्स्ट और क्या शो हो जाना चाहिए, रिजल्ट इज fail, ठीक है, इस प्रकार आ जाना चाहिए। उसके बाद हम रन करके देखते हैं तो दूसरे चेक, देखिए दूसरी Radio Button को हमने चेक करे और उसके बाद हम उसको चेक करें तो देखिए रिजल्ट इज़ फेल। अब तीसरे में अगर करते हैं तो उसका भी आंसर आना चाहिए, तो उसके लिए भी कोडिंग क्या करेंगे, अब आपको पता है तीन ऑप्शन है तो हम लगा देते हैं if else if, और तीसरे में हमने ऑटोमेटिक क्या करना है, एल्स लगाना है। और एल्स में हम सिंपल क्या लिख देंगे, label one dot text equal result is A T K T, ठीक है, इस प्रकार हम लिख सकते हैं। ठीक है, ये हमने लिखे। अब हम पास में अगर क्लिक करते हैं तो रिजल्ट इज़ पास आता है, फेल में क्लिक करते हैं रिजल्ट इज़ फेल आता है, ए टी के टी में क्लिक करते हैं रिजल्ट इज़ ए टी के टी आता है। तो ये हमने तीनों की यहाँ पे कोडिंग देखें। पर आप ध्यान दीजिए यहाँ पे जब हम Radio Button का प्रयोग करते हैं तो किसी एक ऑप्शन को ही हम सेलेक्ट करेंगे। तो हमने क्या लगाया यहाँ पे, if else if else if, इस प्रकार हम मल्टीपल लगा सकते हैं। पर बात करते हैं किसकी, Check Box की। तो चलिए Check Box में काम करना देखते हैं। Check Box में हम जो है इसको बड़ा कर लेते हैं थोड़ा इसको, और यहाँ पे हम तीन Check Box ले आते हैं। ठीक है, कंट्रोल के साथ अगर दबा कर लाओगे तो आप बार बार जो है आपको क्लिक नहीं करना पड़ता। फिर उसके बाद एक बटन ले लीजिए आप, ठीक है, बटन का नाम हम चेक कर देंगे और एक लेबल ले लेते हैं नीचे। लेबल क्यों ले लेते हैं, लेबल जो होता है आउटपुट को प्रदर्शित करने के लिए होता है। ठीक है, इसको भी थोड़ा चौड़ाई इसकी बढ़ा लेते हैं। अब आपको पता है लेबल में प्रिंट करना, पहले तो हम एक एक करके नाम चेंज करते हैं। Check Box वन का नाम हम कर देते हैं यहाँ पे, टेक्स्ट प्रॉपर्टी में जाएंगे नीचे और Check Box वन का नाम कर देते हैं हम टेंथ, ठीक है, और दूसरे Check Box का नाम कर देते हैं ट्वेल्थ, और तीसरे Check Box का नाम कर देते हैं ग्रेजुएशन, ठीक है। और एक और अगर लेना है डिप्लोमा वाला वो आप ले सकते हैं। बटन का नाम कर दीजिए आप चेक, चेक बटन टू है और इस लेबल का नाम टू है, लेबल टू, इसको हम टेक्स्ट को गायब कर देते हैं क्योंकि रन टाइम पे शो होना चाहिए। तो इसकी हम जो है जैसे मान लो हम यहाँ पे कंडीशन सेम टू सेम लगा देते हैं, जैसे इफ़ लगाते हैं और हम लगा देते हैं check box one dot checked, ठीक है, ये हमने चेक्ड करे और यहाँ पे क्या है लेबल टू लिए हैं, label label two dot text क्या होना चाहिए, क्वालिफिकेशन इज़ टेंथ, इस प्रकार हम लिख सकते हैं। ठीक है, रन करा के देखें तो रन करा के देखें, देखिए यहाँ पे टेंथ को हमने सेलेक्ट करे और ये देखिए क्वालिफिकेशन इज़ टेंथ आ गया। पर यदि हम चाहते हैं कि ट्वेल्थ भी ऐसे सेलेक्ट करें तो इसके साथ ट्वेल्थ भी जुड़ते जाए, ग्रेजुएशन भी सेलेक्ट करें ग्रेजुएशन भी जुड़ते जाए, मतलब पहले का आंसर ऑलरेडी रहेगा और जो टेंथ सेलेक्ट है, क्योंकि सिंपल सी बात है कोई ट्वेल्थ कर रहा है तो वो टेंथ भी करेगा, अगर वो ग्रेजुएशन कर रहा है तो वो टेंथ और ट्वेल्थ दोनों करेगा। तो यहाँ पे वो है कैसा आना चाहिए, मतलब तीनों Check Box अगर सेलेक्ट करें तीनों का आंसर प्रिंट हो, अगर दो सेलेक्ट करें तो दो का आंसर प्रिंट हो, और अगर एक सेलेक्ट करें तो एक का हो। मतलब अगर उसने टेंथ और ट्वेल्थ नहीं किया मान लो उदाहरण के तौर पर, तो उसके पास में यहाँ पे हॉबी हम ले सकते हैं इसके बदले में, तो हॉबी में भी हम इस प्रकार की कंडीशन यूज़ कर सकते हैं। तो यहाँ पे हमको एल्स if ना लगाकर and if if and if if and if इस प्रकार लगाना पड़ेगा। तो हम क्या करेंगे इसके लिए, सबसे पहले आप जो है एक वेरिएबल लेंगे, डिम एक कोई भी नाम आप दे सकते हैं, जैसे एम एस जी नाम दे दिए, M S G S string करके आप एक वेरिएबल ले लीजिए, स्ट्रिंग हो गया। तो हम यहाँ लेबल में प्रिंट ना करा कर क्या करेंगे, यहाँ पे हम कराएंगे M S G, M S G नाम का एक वेरिएबल लिए स्ट्रिंग, उसमें हम प्रिंट कराएंगे कि जो टेक्स्ट है वो क्या होना चाहिए। तो पहले से एमएसजी में कुछ स्टोर होगा उसको हम ले लेंगे यहाँ पे, और एंड का निशान लगा के हम क्या कर देंगे, दो स्ट्रिंग को आपस में जोड़ने के लिए, और यहाँ लिख देंगे हम टेंथ वाला Check Box है तो टेंथ लिख दिए। मतलब क्या है, एमएसजी जो स्ट्रिंग वेरिएबल है उसमें एक एमएसजी जो पहले से खाली वैल्यू है तो खाली स्टोर हो जाए, साथ में क्या स्टोर हो, टेंथ वाला है तो टेंथ स्टोर हो जाए। फिर हम जाएंगे दूसरे इफ, दूसरे उसमें, मतलब इसको हम जो है कॉपी कर लेते फिर से, और दूसरा जो Check Box है उसका नाम बदल कर यहाँ क्या कर देते टू, Check Box टू, और यहाँ कर देते हैं हम ट्वेल्थ, ट्वेल्थ लिख देते हैं। और यहाँ पे क्या स्टोर होना चाहिए, एमएसजी में, एमएसजी में पहले से है, अगर टेंथ है तो टेंथ आ जाए और साथ में ट्वेल्थ भी आ जाए। उसके बाद तीसरे में हम क्या कर देंगे, तीसरे में हम कर देते हैं, देखिए यहाँ पे हम जो है चेंज करते हैं, ठीक है, चेंज करते हैं और इसका नाम जो है चेंज करके हम क्या कर देते हैं, ग्रेजुएशन, या फिर आप जो भी ग्रेजुएशन जैसे बीसीए है, बीए, एमए, जो मतलब बीए है, बी, बीएससी है, इन सभी को आप कर सकते हैं। तो यहाँ आपको देखिए इफ़ में हमने क्या ली है, एक एमएसजी नाम का जो वेरिएबल लिया उसमें हमने स्टोर कराया, एमएसजी में जो स्टोर है वो पहले से साथ में टेंथ हो जाए। अगर एमएसजी में ट्वेल्थ पे क्लिक करें तो एमएसजी में टेंथ भी होगा, साथ में ट्वेल्थ भी हो जाए। एमएसजी में टेंथ और ट्वेल्थ दोनों होगा तो साथ में ग्रेजुएशन भी हो जाए। यहाँ बीच में आप स्पेस दे दीजिए, यहाँ क्यों, क्योंकि थोड़ा सा गैप देकर आएगा, ठीक। तो ये हम ला सकते हैं। उसके बाद तीनों तीनों चीज़ें यहाँ स्टोर हो गई एमएसजी में। अब एमएसजी को प्रिंट कहाँ कराना है, लेबल में, लेबल वन, लेवल वन तो नहीं लेना, लेवल टू लेना, लेवल टू डॉट टेक्स्ट, और क्या प्रिंट प्रिंट कराना है, एमएसजी, ठीक है। और एमएसजी बस प्रिंट ना करा के हम क्या करेंगे, डबल कोट में हम ले लेंगे क्या, यहाँ पे पहले तो हम लेते हैं डबल कोट में योर क्वालिफिकेशन, ठीक है, योर क्वालिफिकेशन इज, और डबल कोट को बंद कर देंगे, इस थोड़ा सा यहाँ पे क्या देंगे इक्वल, और एंड का निशान लगा क्या लेंगे एमएसजी, क्योंकि स्ट्रिंग दो हम यहाँ पे जोड़ रहे हैं, ठीक है। समझ में आया। एमएसजी हमने देखिए मल्टीपल वैल्यू के यहाँ पे स्टोर कराया एमएसजी में, और जो भी हम स्टोर कराएंगे वो यहाँ पे प्रिंट हो जाएगा योर क्वालिफिकेशन के साथ में, ठीक। चलिए रन करा के देखते हैं। रन करा के देखें तो हम टेंथ को अगर क्लिक कर रहे हैं तो देखिए ये थोड़ा जो है यहाँ पे दिखने में थोड़ी प्रॉब्लम हो रही है इसको, आ, मतलब लेबल को, तो हम इसको जो है थोड़ा नीचे कर लेते हैं, ठीक है, नीचे कर लेते हैं। और जो लेबल है, लेबल कौन सा है, टू, तो लेवल टू को हम यहाँ से सेलेक्ट करेंगे। लेवल टू कहाँ पे दिख रहा है, ये दिख रहा है, ठीक है। और इसको जो है हम यहाँ पे बाहर लेकर आ जाते हैं, ठीक, बाहर लेकर आ जाते हैं और फॉन्ट की इसकी प्रॉपर्टी को चेंज कर देते हैं। फॉन्ट प्रॉपर्टी आप देखिए यहाँ फॉन्ट को बड़ा कर सकते हैं। और अब अब इसको रन करके देखते हैं, ठीक। जैसे हम टेंथ पे क्लिक करते हैं तो चेक करेंगे योर क्वालिफिकेशन इज़ टेंथ. अगर हम ट्वेल्थ को क्लिक करते हैं तो टेंथ और ट्वेल्थ दोनों आ रहा है, और ग्रेजुएशन पे क्लिक करते हैं तो टेंथ ट्वेल्थ ग्रेजुएशन तीनों आ रहा है। तो ये देखिए अगर हम किसी एक को गायब करते हैं देखिए एक गायब हो जाएगा, अगर हम टेंथ को गायब करते हैं तो वो गायब हो जाएगा। इसी प्रकार हम हॉबी का एक जो है यहाँ पे Check Box से रिलेटेड प्रोग्राम बना सकते हैं। हॉबी, जैसे हॉबी में मल्टीपल में से कुछ हो सकती है, सभी हो सकती है, एक दो हो सकती है, इस प्रकार हम जो है इसका प्रोग्राम बना सकते हैं। तो देखिए Radio Button हमने समझे क्या, मल्टीपल ऑप्शन में से किसी एक को सेलेक्ट कर सकते हैं। ये हमने देखे इफ कंडीशन के माध्यम से इसको, इसकी प्रॉपर्टी होती है चेक्ड, जिसको हम ट्रू और फॉल्स कर सकते हैं।
उसके अलावा Check Box हमने देखे, Check Box में मल्टीपल में से मल्टीपल को सेलेक्ट कर सकते हैं और एक को भी सेलेक्ट कर सकते हैं। इसकी भी एक प्रॉपर्टी होती है चेक। तो दोनों एक दूसरे के सेम ही हैं, हमने इसलिए दोनों को कॉमन रूप से यहाँ देख लिया। और थोड़ा सा डिफरेंस कैसे है, इसमें चौकोर बॉक्स दिख रहा है, इसमें गोल बटन दिख रही है, और इसको जो है हम मल्टीपल में से एक सिंगल सिलेक्शन और यहाँ मल्टीपल सिलेक्शन, दोनों आपको समझ में आ गया। तो हमने यहाँ पे देखिए क्या क्या चीज़ें देखे हैं। एक तो हमने देखे हैं Check Box, दोनों की मतलब इसकी प्रॉपर्टी देखे हैं, और Radio Button इसके भी हमने प्रॉपर्टी देखे, साथ में इसका यूज़ देखे हैं। तो आपको समझ में आ गया होगा। फिर भी अगर कोई डाउट है तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में बताइए, मैं उसका सॉल्यूशन ज़रूर दूंगा।